नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मधुमिता और इस वक्त आप देख रहे हैं India 24 x 7 live TV. आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। लोकसभा चुनाव के लिहाज से यूपी बीजेपी के लिए काफी अहम साबित होने वाला है। बीजेपी जहां एक तरफ अपनी तैयारियों में जुटी है तो वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने भी अपनी सक्रियता यूपी में बढ़ा दी है। RSS चीफ मोहन भागवत शुक्रवार से लखनऊ के चार दिवसीय दौरे पर हैं। सनातन धर्म पर छिड़े विवाद बयानों के बाद ये उनका पहला यूपी दौरा है। इस दौरान उन्होंने अवध प्रांत के कई बैठकें भी की हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य द्वारा सनातन धर्म और हिंदू को लेकर लगातार किए जा रहे विवादित बयानों पर चर्चा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि उत्तर प्रदेश को लेकर संघ का फार्मूला डबल डोज वाला है। वो गैर हिंदुओं को भी अपना बनाना चाहता है और अपने कोर एजेंडे से भी नहीं बचना चाहता। एक समाज के लिए RSS अपनी छवि बदलना चाहता है तो दूसरी तरफ सनातनियों को संदेश भी देना है। लखनऊ प्रवास के आखिरी दिन संघ प्रमुख मोहन भागवत ने लव जिहाद और धर्मांतरण जैसे मुद्दे को लेकर अपनी राय रखी। मोहन भागवत ने कहा कि लव जिहाद और धर्मांतरण को रोकने के लिए समाज को जागरूक करने की आवश्यकता है। संघ की शाखाएं जहां पहुंचती हैं वहां ऐसी सामाजिक समस्याएं खुद ब खुद खत्म हो जाती हैं, इसलिए शाखाओं को लेकर हर तबके और क्षेत्र में पहुंचना है। इससे पहले RSS के साथ आनुषंगिक संगठनों की हुई बैठकों में भी हिंदू जागरण मंच और विश्व हिंदू परिषद ने धर्मांतरण और लव जिहाद पर चर्चा की थी। बता दें, लखनऊ के निराला नगर के शिशु मंदिर में हुई बैठक में संघ प्रमुख भागवत ने कहा कि लव जिहाद और धर्मांतरण नहीं होना चाहिए और इसे रोकने के प्रयास किए जाने चाहिए। भागवत ने आगे कहा कि शाखाओं को लगाने पर ज्यादा से ज्यादा जोर दिया जाना चाहिए। जहां-जहां शाखाएं पहुंचती हैं वहां लव जिहाद और धर्मांतरण खुद ब खुद रुकने लगता है। इससे पहले RSS की अपनी मीटिंग हुई। 19 सितंबर को यह बैठक हुई। संघ और सहयोगियों संगठनों के साथ ये बैठक विश्व हिंदू परिषद ने लव जिहाद और धर्मांतरण का इस दौरान मुद्दा उठाया था। इसकी रिपोर्ट में संघ प्रमुख मोहन भागवत के सामने रखी गई। बीएचपी और बजरंग दल स्कूलों और कॉलेजों में धर्मांतरण और लव जिहाद के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए अभियान चला रहा है। इसके लिए स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटी के साथ सार्वजनिक जगहों को भी चुना गया है। संघ का पूरा फोकस नए वोटरों पर है, उन्हें हिंदुत्व की लाइन पर लाना है।
स्वयं सेवकों की चर्चा में मोहन भागवत ने गांव में सामाजिक समरसता के संघ के प्रयास में एक मंदिर, एक शमशान और एक कुएं पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि ऐसे भेदभाव समाज को कमजोर करते हैं। संघ कार्यकर्ताओं को ये मंत्र लेकर गांव में जाना है। बैठक में संघ प्रमुख ने सवाल किया कि उत्तर प्रदेश में किस तरह से धर्मांतरण हो रहा है। इस सवाल के जवाब में प्रचारकों ने बताया कि अब हिंदुओं के बीच लव जिहाद से धर्मांतरण कराने वाले मामले बढ़ रहे हैं। संघ प्रमुख भागवत को जानकारी दी गई कि UP में अवैध धर्मांतरण को लेकर कड़े कानून बनाए गए हैं। इसमें एक हजार से ज्यादा लोगों को सजा भी हो चुकी है, लेकिन इस बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी है। इसका कहीं कोई प्रचार प्रसार नहीं है। ऐसे में इस कानून के बारे में भी सबको जानकारी दी जानी चाहिए। सभी धर्मों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। कई मामले ऐसे भी आए हैं जब हम अपने लोगों के पास समय पर नहीं पहुंचते या फिर नहीं जा पाते और दूसरे लोग वहां तक पहुंचकर अपने धर्म का प्रचार करने लगते हैं। उन्होंने कहा कि संघ के कार्यकर्ताओं की जिम्मेदारी सबसे ज्यादा है। वह खुद हिंदुओं के बीच धर्मांतरण के बारे में बताएं, उन्हें जागरूक करें। सबसे पहला काम है सबको जागरूक करना। संघर्ष के बजाय संवाद का रास्ता चुनें ताकि संघ को लेकर बेवजह विवाद न खड़ा हो। RSS प्रमुख ने कहा कि धर्मांतरण के एक-एक मामले की तह पर जाना चाहिए। कारण पता होने से ही निराकरण संभव है। दरअसल अगले साल लोकसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में RSS की ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी संघ प्रमुख मोहन से मुलाकात करने पहुंचे। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री ने संघ प्रमुख को प्रदेश सरकार के कामकाज, अयोध्या में राम मंदिर निर्माण, रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह सहित सरकार की योजनाओं की जानकारी दी। सीएम योगी और मोहन भागवत के बीच मुलाकात करीब 45 मिनट तक चली। तो ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए India 24।